तो ये देखिए मटर के छिलके को हमने इस प्रकार से दो भागों में करके इसे अंदर के जो हार्ड वाले छिलके होते हैं हम उसे निकाल देंगे और बड़े ही आसान तरीके से निकल जाता है। आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं राजीव और राजीव किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे मटर के छिलके की सब्जी। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपने मटर के छिलके की सब्ज़ी नहीं बनाई होगी तो कुछ इस प्रकार से हमने मटर के छिलके के अंदर वाले जो हार्ड वाले छिलके होते हैं उसे निकाल देंगे। ये क्योंकि पकता नहीं है तो इसे हम अच्छे से निकाल देंगे। इसे निकालने के बाद आप नॉर्मल सब्ज़ी की तरह से बना सकते हैं। तो ये देखिए कितना क्लियर से ये बिल्कुल निकल गया है छिलके। अब ये सब्ज़ी बनने के लिए तैयार है फ्रेंड्स। तो सारे छिलके को हमने इसी प्रकार से निकाल लिया छिलके। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम तेल डालेंगे फ्रेंड्स और थोड़ी सी जीरा ऐड करेंगे और जीरे को हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद हम फिर इसमें हरी मिर्च हमने डाला है, लगभग तीन से चार हमने दो भागों में काट के इसे। तो इन सारे को हम हल्का सा रोस्ट करने के बाद हम सारे छिलके को इस प्रकार से डालेंगे। तो छिलके किस प्रकार से आप निकालना है इसके अंदर के हार्ड वाले छिलके को आपने देख ही लिया है, एक दो बार आप ट्राई करेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। किसी किसी के बिल्कुल लंबे निकल जाते हैं, किसी किसी के छिलके टुकड़े में निकलते हैं, तो आप आराम से इसे निकाल सकते हैं। तो इसे डालने के बाद हम इसे कवर करके पकाएंगे फ्रेंड्स। और ये देखिए फिर हमने ढक्कन हटाया है और इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, ना ही ज़्यादा फ्लेम पे हम पकाएंगे। तो ये देखिए हमारा ये बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे अच्छे से ये पक भी जाएगा। तो इसके जो छिलके हमने निकाले इसीलिए क्योंकि वो छिलके पकते नहीं हैं और मुंह में भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो इस प्रकार से सारे छिलके को हम निकाल के ही बनाएंगे इस प्रकार की सब्ज़ी को। तो ये देखिए हमारा सॉफ्ट हो रहा है। तो अब हम यहाँ पे नमक ऐड करेंगे और नमक ऐड करने के बाद ये देखिए इसका जो सॉफ्टनेस है ये थोड़ा-थोड़ा बिल्कुल अच्छे से रोस्ट हो रहा है और ये देखिए हल्का भुन भी रहा है। तो नमक डालने के बाद हम इसे फिर से कवर करके पकाएंगे ताकि ये अच्छे से पक सके। तो 15 से 20 मिनट लगते हैं इस रेसिपी को बनाने फ्रेंड्स। तो इस प्रकार की मटर के छिलके की रेसिपी आपने फ्रेंड्स शायद इससे पहले नहीं बनाया हो तो आप इस प्रकार से एक बार ज़रूर बना के देखें। तो अब हम यहाँ पे इसमें प्याज ऐड कर लेंगे फ्रेंड्स। प्याज हमने दो मीडियम साइज़ के लिए थे और ये छिलके जो है हमारे ये लगभग ढाई सौ से तीन सौ ग्राम के आसपास हैं।
और उसमें हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज को काट के डाला है और प्याज को डालने के बाद हम इसे कवर कर लेंगे। और उसके बाद फिर से ये देखिए तो ये देखिए प्याज का कलर भी हल्का फ्रेंड चेंज हो गया है। तो पहले हमने इसीलिए छिलके नहीं डाले क्योंकि इसका जो छिलके का कच्चापन है हम उसे निकाल लेंगे पका के, उसके बाद ही प्याज को ऐड करेंगे। तो अब हम यहाँ पे टमाटर ऐड कर लेंगे। टमाटर हमने दो मीडियम साइज़ का लिया है। आप चाहे तो टमाटर कम ज़्यादा खाते हो, ज़्यादा खटास के लिए तो एक दो बढ़ा सकते हैं। आप इस प्रकार से बना के रोटी के साथ, चावल के साथ बहुत ही अच्छा लगता है ये सब्ज़ी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें इस प्रकार की छिलके की सब्ज़ी को बना के। तो टमाटर डालने के बाद हम इसे कवर करके पकाएँगे फ्रेंड्स, ताकि हमारा टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो सके। तो ये देखिए हमारा टमाटर भी हल्का हल्का सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम यहाँ पे फ्रेंड्स, ये देखिए टमाटर का कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम यहाँ पे थोड़ी सी और कवर करके इसे पकाएँगे। तो अब बिल्कुल ये सॉफ्ट हो गया टमाटर। तो अब हम यहाँ पे मसाले ऐड करेंगे फ्रेंड। मसाले में हमने हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और धनिया पाउडर, ये लगभग हमने सारे एक एक चम्मच, छोटी चम्मच से इस्तेमाल किया है। तो सारे मसाले को हम ऐड करने के बाद इसे फिर से चला लेंगे। और इसे चलाने के बाद हम थोड़ी सी इसमें पानी ऐड कर लेंगे फ्रेंड्स, ताकि हमारा मसाला जो है से भुन सके। तो पानी अब ज़्यादा नहीं डालेंगे इसमें, इस प्रकार की सब्ज़ी में थोड़ी सी हम डाल के मसाले को अच्छे से भुनेंगे। तो कि थोड़ी सी पानी डालने के बाद मसाला हमारा अच्छे से भुन जाएगा। तो ये देखिए, और इसे थोड़ी सी हमने स्पैचुला से थोड़ा सा इसे मैश कर दिया है ताकि जो अच्छे से मिल सके और इसका टेक्सचर भी अच्छा से बन सके। तो ये देखिए फाइनली हमारा ये मटर के छिलके की सब्ज़ी बन के तैयार है फ्रेंड्स। तो लास्ट में हम यहाँ पे इसमें हरी धनिया डालेंगे और इसे मिला लेंगे। हरी धनिया डालने के बाद हम इसे चूल्हे को बंद कर देंगे। उसके बाद हम इसे मिला के, तो ये देखिए फाइनली हमारा मटर के छिलके की सब्ज़ी बन के तैयार है फ्रेंड्स। तो हम गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया इसका टेक्सचर लग रहा, आपको देखने से लग रहा हो कि ये सेम की सब्ज़ी है। तो बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुआ है ये सब्ज़ी। तो आप एक, एक बार ज़रूर बनाएं इस प्रकार की सब्ज़ी। तब तक के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।